एक समय एक शराबी एक संत के पास गया और विनम्र स्वर में बोला, गुरुदेव, मैं इस शराब के नशे से बहुत ही दुखी हूँ। इसकी वजह से मेरा घर बर्बाद हो रहा है, मेरे बच्चे भूखे मर रहे हैं, लेकिन मैं शराब के बगैर नहीं रह पाता। मेरे घर की शांति नष्ट हो गई है। कृपया आप मुझे कोई सरल उपाय बताएं जिससे मैं अपने घर की शांति फिर से पा सकूं। गुरुदेव ने कहा, जब इस नशे से तुमको इतना नुकसान होता है तो तुम इसे छोड़ क्यों नहीं देते? शराबी ने कहा, गुरुदेव, मैं शराब को छोड़ना तो चाहता हूं, पर यह मेरे खून में इस कदर समा गई है, मुझे छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही है। गुरुदेव ने हंसकर कहा, कल तुम फिर आना, मैं तुम्हें बता दूंगा कि शराब कैसे छोड़नी चाहिए। दूसरे दिन तय समय पर वह व्यक्ति संत के पास गया। उसे देख महात्मा झट से खड़े हुए और एक खंबे को कस कर पकड़ लिया। जब उस व्यक्ति ने महात्मा को इस दशा में देखा तो कुछ समय तो वो मौन खड़ा रहा, पर जब काफी देर बाद भी महात्मा जी ने खंबे को नहीं छोड़ा तो उससे रहा नहीं गया और पूछ बैठा, गुरुदेव, आपने व्यर्थ इस खंबे को क्यों पकड़ रखा है? गुरुदेव बोले, बेटा, मैंने इस खंबे को नहीं पकड़ा है, यह खंबा मेरे शरीर को पकड़े हुए है। मैं चाहता हूं कि यह मुझे छोड़ दे, किंतु यह तो मुझे छोड़ ही नहीं रहा है। उस व्यक्ति को आश्चर्य हुआ। वह बोला, गुरुदेव, मैं शराब जरूर पीता हूँ, मगर मूर्ख नहीं हूँ। आपने ही जानबूझकर इस खंबे को कसकर पकड़ रखा है। यह तो निर्जीव है, यह आपको क्यों पकड़ेगा? यदि आप मन में ठान ले तो इसी वक्त इसको छोड़ सकते हैं। खंबे से हाथ निकालकर गुरुदेव बोले, नादान मनुष्य, यही बात तो मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ कि जिस तरह मुझे खंबे ने नहीं बल्कि मैंने ही उसे पकड़ रखा था, उसी तरह इस शराब ने तुम्हें नहीं पकड़ा है, बल्कि सच तो यह है कि तुमने शराब को पकड़ रखा है। तुम कह रहे थे कि यह शराब मुझे छोड़ नहीं रही है, जबकि सच तो यह है कि तुम अपने मन में यह दृढ़ निश्चय कर लो, मुझे इस नशे का त्याग अभी और इसी वक्त करना है, तो तुम्हारी शराब पीने की आदत छूट जाएगी। शरीर का हर क्रिया मन के द्वारा कंट्रोल होती है और मन में जैसी इच्छा शक्ति प्रबल होती है वैसा ही कार्य सफल होता है। कहते हैं everything is in thoughts and mind. तो जैसा आप माइंड कंट्रोल करोगे, थॉट्स को कंट्रोल करोगे, वैसे ही आप अपने जिंदगी में आगे बढ़ोगे। अगर आपको सुबह उठना है और माइंड को अगर बोलेंगे बार बार नहीं उठना ही है, तो आप उठ जाओगे। वह शराबी गुरु के इस अमृत वचनों से इतना प्रभावित हुआ कि उसने उसी वक्त भविष्य में कभी शराब न पीने की दृढ़ संकल्प किया। उसके घर में खुशियां लौट आई और वह शांति से जीवन यापन करने लगा। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि जीवन में कोई भी नशा ऐसा नहीं है जिसे एक बार अपनाने के बाद छोड़ा ना जा सके। अगर मनुष्य चाहे तो बड़ी से बड़ी बुराई का त्याग कर सकते हैं। मैं हूं DrAshitJalui, विश्वविख्यात Zodiacpowerring के आविष्कारक। गए 30 वर्षों से मैंने हजारों लोगों की करियर और बिजनेस 10x growth करने में मदद करी है।